नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे channel Ritu's craft and kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको गणेश जी के लिए तीन तरह के मोदक, तीन तरह के तो नहीं है तो एक ही तरह का, पर अलग अलग तीन रंग का बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले ले ले कढ़ाई और उसमें डाल दीजिए दो चम्मच घी और अच्छे से गर्म होने दीजिए। फिर डालेंगे एक कटोरी चावल का आटा। आप इसको घर पर भी पीस करके तैयार कर सकते हैं या फिर आप मार्केट से भी चावल का आटा ला सकते हैं। और बस फिर अच्छे से चावल के आटे को घी में अच्छे से सेक लें। बढ़िया तरीके से इसको धीमी आंच पर ही सेकने देना है। अच्छे से इसको हिलाते रहें ताकि जिससे जो ब्राउन या हल्का सा जो भी ब्राउन होगा, हल्का सा जो पकेगा, वो सभी तरफ़ से अच्छे से सिक जाएगा। तो इसी तरह से सारे आटे को सेक लें। ऐसे ही वीडियोस मैं आपको और लाती रहूँगी तो आप मेरे वीडियोस को ज़रूर ध्यान से देखें या गणपति जी के लिए मैं ऐसे ही और मीठे से भोग, स्वादिष्ट से भोग आपको बताऊँगी। तो जब आप देख सकते हैं, जब भी ब्राउन हल्का सा हो जाए, हल्का सा सिक जाए, फिर इसमें डाल देंगे कटे हुए काजू। और बस इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लें, फिर डाल देंगे इसमें दो चम्मच नारियल का बूरा, पिसा हुआ है ये नारियल का बूरा, और बस अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस अब क्या करेंगे, गैस को बंद कर दें। और गैस को बंद करने के बाद ही इसमें अच्छे से इस तरीके से सेकने दें, क्योंकि हल्की सी जो कढ़ाई है वो गर्म ही रहती है, इसलिए इसको सेकने दें। फिर अब क्या करेंगे, एक प्लेट में इसको ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। ठंडा क्या मतलब नॉर्मली प्लेट में निकालना है। फिर उसी कढ़ाई में क्या करेंगे, उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे जिस कटोरी से चावल का आटा लिया था उसी कटोरी से चार कटोरी दूध ले लेना है। और फिर बस दूध को क्या करना है, अच्छे से ओटाना है, मतलब जो दूध है उसको एकदम आधा कर लेना है, अच्छे से रबड़ी टाइप से बना लेनी है, एकदम रबड़ी नहीं, उस टाइप से। और दूध भी हल्का सा मलाई वाला होना चाहिए, उससे उसकी रबड़ी बहुत अच्छी लगेगी। रबड़ी नहीं मतलब नॉर्मल जो हम दूध उठा रहे हैं वो। फिर बस उस जब दूध आधा हो जाए उसमें डाल देंगे ये मिक्सचर, जो हमने मिक्सचर अभी बनाया था वो मिक्सचर को डाल देंगे। और बस फिर गैस को बंद कर दें और अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिला लें। तो आप जब इसको मिलाओगे तब क्या करेगा, चावल का आटा एकदम बढ़िया सा दूध को सोख लेगा। और फिर गैस को बंद करने के बाद इसको अच्छे से चला लें और ऑटोमेटिक जो है कढ़ाई अपने आप ये जो मिक्सचर है वो कढ़ाई छोड़ती जाएगी और ऑटोमेटिक जो है ये मिक्सचर के मतलब जो है वो गोल, गोला बनते जाएगा इसका। तो ये देख सकते हैं बढ़िया तरीके से ये जो मिक्सचर है ये कढ़ाई छोड़ती जा रही है और देख सकते हैं बढ़िया सा ये मिक्सचर बन करके तैयार हो गया है। अब बस इसको क्या करें, एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लें और अच्छे से इसको ठंडा होने दें। अगर आप चाहते हैं तो थोड़ी बड़ी प्लेट में इसको ठंडा होने के लिए एकदम अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए, ठंडा जल्दी हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं बढ़िया तरीके से ठंडा हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी चार चम्मच पिसी हुई शक्कर। अगर आप ऊपर से पिसी हुई शक्कर नहीं डालना चाहते हैं तो आप दूध में भी शक्कर का यूज़ कर सकते हैं और उसी में अच्छे से शक्कर को चार चम्मच डाल सकते हैं। फिर क्या करेंगे, इसमें चार चम्मच शक्कर डाल दें और अच्छे से पूरे मिक्सचर को मिक्स कर लें। एकदम बढ़िया तरीके से मिक्स करना है। ऐसा नहीं रहना चाहिए कि कहीं पर मीठा हो रहा है या कहीं पर भी फीका हो रहा है, इस तरीके से नहीं मिक्स करना है। एकदम अच्छे से सभी जगह पर मिक्स कर लें। और बस इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब क्या करेंगे, तीन हिस्सों में इसको डिवाइड कर लेंगे। बस देख सकते हैं इसी तरह से तीन हिस्सों में बराबर बराबर डिवाइड कर लें और एक हिस्सा लेंगे, एक हिस्से में हम डालेंगे फूड कलर। फूड कलर डालना है इसमें अपने हिसाब से, आप कलर के हिसाब से फूड कलर का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से तीनों गोलों में अलग अलग फूड कलर का यूज़ करना है। आपको जो भी कलर यूज़ करना है वो कलर आप और थोड़ा थोड़ा करके डालें, पहले मिला लें फिर थोड़ा सा डालें, जिससे क्या है एकदम ज़्यादा डार्क कलर यूज़ ना हो इसीलिए। और फिर बस अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लें। और ये देख सकते हैं ये पहला कलर बन करके रेडी है। इसी तरह से आप तीनों कलर बना सकते हैं या आप कोई से एक कलर का भी मोदक बना सकते हैं। इससे क्या है, ये बढ़िया कलरफुल सा दिखता है तो बच्चों को भी देखने में बड़ा अच्छा दिखता है कि हाँ मोदक है, तीन कलर में है। बस इसी तरह से। फिर ये जो है मैंने मोदक का सांचा लिया है, उसको घी से मैं ग्रीस कर लूँगी अच्छे से उंगली से, देख सकते हैं इसी तरह से। और फिर बस इसमें मिक्सचर जो है उसको डालते जाएं। सबसे पहले आपको इसमें पिस्ता डाल देना है, आइट साइड से पिस्ता, तो जिससे क्या है पिस्ता एकदम अच्छे से उसमें चिपक जाएगा। तो पिस्ता या काजू बादाम आप जो भी अच्छे से क्रश करके डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। और फिर इसमें इस तरह से मिक्सचर का यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं दो कलर में एक ही साथ बनाना तो हाफ में एक कलर और हाफ में एक कलर, इस तरह से भी आप मोदक को बना सकते हैं। पर मैंने एक ही कलर से बनाए हैं और तीन अलग-अलग कलर में बनाए हैं। तो ये देख सकते हैं ये मोदक बन करके एकदम रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।